आज दिल्ली में बंडी हाउस से लेकर जंतर मंतर का एक मार्श आयुजित किया गया All India Left Parties और Progressive Friends के द्वारा जिसमें तमाम तरह के कारिकरता Students और Political Activists, Political Leaders से शामिल हुए आज ये बात करते हैं उन कारिकरताओं से जो इसे मार्श में शामिल हुए है हम लोग यहां देश भर में जो प्रदशन होने मांदलों की तरफ से यहां हम लोग जंतर मंतर पे भी आ रहे हैं बिदोड प्रदशन है आप बताये यहां 370 के खिलाफ हम अपने आवाज उठा सकते हैं लेकिन कश्मीर की जंता ने कर सकते हैं कश्मीर की जनता की उपर कर्फ्यू है, कश्मीर की जनता की आवाज दबाने के चालीस हजार हत्यारों से लेस हमारे फौज, हमारी सियार की अफिसर रोजवान हैं, तो ये देश को इस तरह आप जोड़ेंगे, आपने कश्मीर को तोड़ा है, आपने संग्वधान की धज्य तोड़ा है, आपने प्रदेशों का जो राज्यों का जो अधिकार हमारी संग्वधान ने दिया है, संग्य जो एक धाचा है इंदुस्तार का, उसको आपने तोड़ा है, और आप कहते हैं कि आप देश की एक्ता चाहते हैं, भूदी जी और शाह देश की एक्ता ने, विट कश्मीर के साथ जो कुछ भी हुआ है मैं समस्ताओं की बहुती अन्य हुआ है और पूरे देश के हिसाब से मैं बात करूं तो बहुत जबरदस खतरनाक संकेत है कश्मीर को धारा 370 से भारत के साथ जोड़ा गया था ये धारा 370 इतिहास की वज़ा से एक ऐसा प्रावधान थ संबिधान में जो कश्मीर और शेष भारत को जोड़ता था और उसको एक हाएक खतम कर देना वो भी इस तरीके से बिना कश्मीर के लोगों से कोई बात किये कश्मीर पर एक तरह से कारफू ठोप करके अपातकाल ठोप करके तो मैंने समस्ता कि इसका कानूनी माइने क्या है इस पर तो कानून के धरातल पर भी बहस होगी लेकिन कश्मीर के लोगों का जो सेंटिमेंट है मैं समझ सकता हूँ कि आज किस तरह का अलगाओ आज वो उनको महसूस हो रहा है और इसलिए हम लोग तो पुरदेश में कोटेस्ट कर रहे हैं बताने के लिए कि हम कश्मीरियो को दो राज्यों में बाटा गया जैसे बिहार को जैसे यूपी को जैसे मध्रप्रदेश को या हाल ही में अंध्रप्रदेश को अब कश्मीर को एक आए एक जो एक राज्य था उसको दो यूनियन टिरिट्री में तबदिल कर दिया गया तो मुझे तो लगता है कि बिहार के हर नौजवान को सोचना चाहिए बिहार के हर नागरिक को सोचना चाहिए कि कल अगर रात को मैंने नीज से उठने के बाद सुगा अगर आपको पता चले कि बिहार अब एक अलग स्टेट नहीं है उसको भोजपूर और मिथिला और कोशी और मगद चार यूनियन टेरिटरी में बाट दिया गया अगर हमारे यूपी के भाईयों को बहनों को अगर ये पता चले कि उत्तर प्रदेश अब एक अलग राज्य नहीं रहा उसको पुरवान चल बुंदेल खंड और हरित प्रदेश जैसे कुछ यूनियन टेरिटरी में बाट दिया गया तो आपको कैसा महसूश होगा यहां से खड़े होकर के सोचना चाहिए कश्मीर के लिए 370 एक रिजर्वेशन जैसा था तो हमारे तमाम SCST के OVC के भाईयों बहनों को जिनको इतिहास की बज़ा से हमारे देश के पर अगर इसको खतन कर दिया जाए तो हमें कैसा महसूस होगा यहां पर खड़े होकर के कश्मीर को समझना चाहिए आज जो लोग जशन मना रहे हैं कि चलो आप कश्मीर में जाकर के जमीन खरी देंगे कश्मीर की जमीन अब हमारे कौन लोग आज यह कश्मीर में जमीन खरीदने का जशन मना रहे हैं जो लोग सुन भद्र में आदिवासियों की हत्ता करके उनकी जमीन च्छिनने पर आमादा है जो लोग जारखन में छोटनाकपू टेनंसी एक संधाल परगना टेनंसी एक को खतम करके जारखन के आदिवासियों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं जरीवों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं जो लोग फॉरस्ट एक्ट को रिडाइट करके एक मिलियन से जादा दस लाग से जादा आदिवासियों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं वैसे ही ये भूमाफिया के लोग होंगे जिनको खुशी हो रही होगी कि अब कश्मीर में हमको जमेर मिल जाएगी मुझे लगता है कि कश्मीर के सवाल को हमें भूमाफिया की दृष्टी से नहीं देखना चाहिए कश्मीर के सवाल को हमें देखना चाहिए देश के लोगकंथ के हिसाब से देश में सम्भिधान की प्रिष्टी से इस देश में जो इतना बड़ा देश है बिवित्ता के जरिए ही हम देश को एक रख सकते है बिवित्ता को अगर ख़तम करेंगे उसको अगर बुल्डोजर से रौट देंगे तो देश की एक तब बचेगी नहीं कश्मीरियों को धकेल देंगे भारत से उनको अलगाओं में धकेल देंगे तो जो लोग कहरे हैं कि अवर我们 कश्मीर में निपट लेंगे, आप नहीं निपट सकते तो आप कश्मीर को और जाद आपने दूर धखेल दिया, कश्मीरियों को दूर धखेला है और एक भारतिय होने के नाते और लोक्तंत्र संबिधान में आस्था रखने वाले एक नागरिक के हैसियत से मुझे इस वक्त काफी दुक है, काफी मैं कश्मीरियों का जो मनोस्थिती मैं उसको समझ सकता हूँ अब मुझे लगता है कि हिंदोस्तान में हर मजदूर को हर किसान को हर नौजवान को हर जलीद को हर महिला को हर आधिवासी को और इस अमबेटकर के सम्भिधान में आस्था रातने वाले हर भारतिये नागरी को इस समय कश्मीर का साथ देना चाहिए और पिश्मीर के पच्च में लोगतर से पच्च में आवाज दिलन करनी चे लिए हम सब लोग आज यहाँ पर आए हैं दिली युनिवर्स्टी से मैं फूद हूँ इस बात को अपनी सरकार को बोलने के लिए कि जो उन्होंने दो दिन पहले हमारे हो मिनेशर अमिर्शाजी पार्लिमेंट के अंदर किया वो पूरी तरह से इलीगल था और अंकॉंस्टिटूशनल था और हम अपनी सरकार को यह याद दिलाने के लिए आए हैं कि हमारे देश के अंदर कॉंस्टिटूशन सुप्रीम है और बाकी सारे सरकारे वो सब उसके बाद आते हैं और 370 को जिस अला करके युनिटरिटी बना दिया यह सब कुछ एक अरबिटरी तरीके से किया गया है जो अनकॉंस्टिटूशनल है क्योंकि 370 के अंदर खुद यह दिया गया है कि अगर आप कभी भी हमारा प्रेजिदं 370 को हटाएगा तो वो जम्मो इन कश्मीर की लेजिस्टेव अस कश्मीर को सीज के अंदर रख दिया है कश्मीर के सारे ओपोजिशन नेताओं को हाउस अरेस्ट कर दिया है करफ्यू लगा दिया है और कम्मुनिकेशन चानल पूरी तरह से बंद है तो अब दिस सरकार को यह कहना चाते हैं आप जिनके लिए फैसला रे रहे हैं आज आप और सिरफ एक जूट और आग लगाना देश के अंदर है वही कश्मीर के नाम पे वो लोग कर रहे हैं और हम जो सिटिजन है इस देश के हम अपनी सरकार को यह कहना चाते है कि बिल्कुल गलत है इस पूरे फैसले में आपके देश के नागरिक आपके साथ नहीं है आप इसक सत्त को थर्टिपाइट एक को जो कॉंसिटिशन प्रमाइसे हैं इनको वैसे के वैसे वापिस से लाइए और कश्मीर के अंदर ये जो सीज का महल है इसको बंद करिए जो हाउसरेस कर रखा है उन लोगों को वापिस शुटिए आज सारे लोग हम लोग इस मार्च में आए हैं हम लोग कश्मीरी अवाम के साथ खड़े होने के लिए जो उनसे बीना पूछे उनके लिए कुछ फैसले ही सरकार ने ले लिए हैं उसके खिलाफ आज हम लोग यहाँ पर खड़े हैं और एकदम साफ साफ डिमांड है कि वहा हम देश की हवाम कश्मीरी को यह बताने के लिए आई हैं कि आप लोग के साथ हम लोग खड़े हुए हैं आप अपना संगदर्श जारी रखी कश्मीर को इंसाफ बदो आपकल 370 वापस लाओ आपस लाओ आपकल 370 वापस लाओ